नमस्कार नमस्ते सार, अब मुदुल जी आपको बहुत बहुत शुब कामना है आपने एक नया स्रणिंग इतियास रचा है कि पहली बार एडवांस में भी और मेन में भी आपने प्रथम मेरिट प्राप करकर यह आएटी के इतियास में एक स्रणिंग जूग है इसके लिए आपको बहुत बहुत शुब कामना है बहुत बहुत बलाई आपके मातापिता को आपके उन सब शिश्रुकों जिनोंने प्रारभिक शिक्षा दिलाई फिर स्कुली शिक्षा दिलाई और विशेष रूफ से फिर कोटा एलेन कोचिंग में आपने कोचिंग प्राप करके कोटा का नाम जैपुर का नाम पुरी राजस्तान का नाम गुरोयंत किया है मुझे लगता है कि कोटा में पढ़ने वाला हर विध्यारती देश में तो किर्तिमान हाशिल करेगा से ही मैं दुनिया के अंदर भी देखता हूं कि भारत का एटियन फुरी दुनिया के अंदर आज नेत्रत कर रहा है उसकी स्किल्ड उसकी यहां की शिक्षा यहां के संस्कार यहां की तक्निकी शिक्षा उनकी रिसर्च विंग निश्ची दूफ से आने वाले समय के अंदर दुनिया के अंदर सबसे बहत्तिन होंगे मैं आपको इस के लिए शुब कामना देता हूं बढ़ाय देता हूं अब आपके आगे के भरिष की योजना क्या है अब आगे लॉंग टर्म में इंडिया टेक्ट अपने ने कॉंटर्ब्यूट करना है एक इंडिया इंडा बड़ा पोटेंशिय करता है जी अपना भी कॉंटर्बिशन अच्छा का सदेना है बहुत अच्छा लगा कि आपने कहा कि भारत के आर्थिक सामाजिक जीवन में परिवर्तन लाने के लिए आप बहुत बड़ा योगदान दोगे और भारत का नाम दुनिया में बड़ा करोगे इस पड़ाई के साथ साथ भुष की और क्या योजना है आपकी अब इसके बात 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 बहुत शुकामना है यही हमारे भारत के नोजवानों के संसकार है कि जिस माटी में पेदा हुए है वहाँ पर वह दुनिया में नाम करेंगे तो भारत का नाम करेंगे वर्ड की सब से उन्यूशिटी में पढ़ेंगे वहाँ पर टॉप करेंगे ताकि दुनिया को बता सके कि भारत का विध्यारती का कितना बड़िया टेलेंट है बहुत बहुत शुकामना बहुत बहुत तर्देवार को भी बहुत बहुत शुपकामना बहुत बहुत लगई ध॥ क्षरतं ऑधि धन्यवाद मिंल्डमि धाने वाल आपके जय वढता पिता को भी बहुत बहुत शारुवान बहुत भबयदी